हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी सैनिकों और पूर्व सैनिकों के लिए आज की जो बड़ी खबर है उसके बारे में बात करेंगे, जहां पे जो है रक्षा मंत्रालय ने जो है सैनिकों और पूर्व सैनिकों के लिए कुछ बड़े फैसले लिए हैं। और ये पहली बार हुआ है कि आज़ादी के पचहत्तरवें साल जो है सैनिकों और पूर्व सैनिकों को बड़ा सम्मान मिलने जा रहा है। और किस तरीके से सम्मान मिलेगा, किस तरीके से ये सैनिकों और पूर्व सैनिकों के लिए इम्पोर्टेंट है, इसके बारे में दोस्तों आज बात करेंगे। चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों पहली बार जो है रक्षा मंत्रालय ने जो है सलाह दी है शिक्षा मंत्रालय को कि जो आज़ादी के पचहत्तरवें साल आप देख सकते हैं कि जो हमारे सैनिक हैं उनकी जो वीरता है, जो उन्होंने देश के लिए जो उन्होंने काम किया, वो चीज़ जो है मिसिंग है अभी तक, जो कि आजकल के बच्चों को नहीं पता कि किस तरीके से होता है। इसको अगर पाठ्यक्रम में डाल दिया जाएगा, शुरू से ही जो है जो बच्चे स्कूल जा रहे हैं उनके दिमाग में शुरू से उनको पता होगा कि किस तरीके से जो है देश की रक्षा करने के लिए हमारे सैनिक दिन रात लगे रहते हैं। और इस कार्यक्रम को जो है मैं वीर गाथा प्रतियोगिता के पच्चीस विजेताओं ने भी हिस्सा लिया है। और ये जो है आज़ादी के जो है पचहत्तरवें सालगिरह पे मनाया गया है। और शिक्षा मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय के सलाह पर पिछले पचहत्तर सालों में हमारे सैनिकों की वीरता और भारत की वीर गाथा को स्कूली पाठ्यक्रम और हमारी किताबों में शामिल करने का काम करेगा। दोस्तों देख सकते हैं वीर गाथा का आयोजन जो है सशस्त्र बलों की वीरतापूर्ण कार्य के और बलिदानों के बारे में बच्चों को प्रेरित करने का, जिससे कि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है सेना के बारे में जानें और उनको जो है जो सैनिक जो कार्य कर रहे हैं, कितनी मेहनत वाले काम कर रहे हैं, उसके बारे में पता रहे। तो दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी सैनिकों, पूर्व सैनिकों के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.